शुबसंध्या, देवियों और सज्जनों और मिडनाइट पॉड़कास्ट के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है, कला, संस्कृती और असाधारन व्यक्तियों की कहानियों के साथ आपका मिलन, जिन्होंने दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी है. आज रात हम भारत के ओडिशा के प्रसिध ओडिसी नर्तक, गुरु के लुचरण महापात्र के जीवन और विरासत पर चर्चा करेंगे. एक सच्चे दूर दर्शी और अपनी कला के स्वामी, गुरु के लुचरण महापात्र ने न केवल ओडिसी नृत्य शैली को पुनर जी प्रारंभिक प्रदर्शन ने नृत्य और आध्यात्मिकता से उनके गहरे संबंध की नीव रखी. जैसे जैसे वे बड़े होते गए, गुरु के लुचरण महापात्र का अपनी कला के प्रतिसमर्पन बढ़ता गया. गोटी पुआ और महरी नृत्य पर उनके व्यापक शोध ने, मर्दला और तबला जैसे ताल वाद्दे अंत्रों में उनकी विशेश शज्जता के साथ मिलकर उन्हें ओडिसी नृत्य को नया रूप देने और पुनरगठित करने की अनुमती दी. उनके प्रयासों से यह नृत्य शैली शैलियों के सागर को पार करते हुए नई उंचाईयों पर पहुँची और दुनिया भर के दर्शकों को म अंत्र मुग्ध कर दिया. गुरु केलु चरण महापात्र ने अपनी पत्नी लक्ष्मी प्रिया महापात्र जो खुद एक प्रतिभाशाली नर्तक हैं और उनके बेटे रतिकांत महापात्र के साथ मिलकर 1993 में स्रिजन की नीव रखी. स्रिजन ओडिसी नृत्य की खोज, सनर और प्रसार के लिए एक मंच बन गया, जिसने गुरु जी की विरासत को जारी रखा, और कलाकारों की अगली पीढ़ी का पोशन करना. नृत्य की दुनिया में गुरु केलु चरण महापात्र के योगदान पर किसी का ध्यान नहीं गया. 1966 में उन्हें प्रतिष्ठित संगीत नाटक अकादमी पुरसकार मिला. इसके बाद 1974 में पद्म श्री और 1988 में पद्म भूशन मिला. 1991 में उन्हें संगीत नाटक अकादमी फैलोशिप से सम्मानित किया गया, जो प्रदर्शन कला के क्षेत्र में सर्वोच मान्यता है. भारत. अंततह 2000 में वह देश का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरसकार पद्म विभूशन प्राप्त करने वाले ओडिशा के पहले व भावना व्यक्त करनी चाहिए, ताकि एक दर्शक महसूस कर सके कि वह देखी गई चीज से अलग नहीं है. ये शब्द एक अनुसमारक के रूप में कार्य करते हैं, कि कला में दूरियों को पाटने, आत्माओं को जोडने और सीमाओं को पार करने की क्षमता है. और इसके साथ हम गुरु केलुचरण महापात्र को समर्पित आज रात के एपिसोड का समापन करते हैं. वह महान व्यक्ति जिन्होंने ओडिसी नृत्य को पुनरजीवित किया और प्रदर्शन कला की दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी. आकार देने वाले असाधारन व्यक्तियों की एक और रोमान्चक खोज के लिए अगली बार हमसे जुड़ें.